हाई एवरिवन दिस इज अनुज और मेंटोर ओन दिस प्लेटफॉर्म सो वल्कम एवरिवन तो फंडलेंड बायनुज ओफिशल यूट्यूब चैनल सो दोस्तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं जो एससी ने आपको बताया है फाइनल मेरिट लिस्ट इस फाइनल मेरिट लिस्ट का मतलब क्या है फाइनल रिजल्ट का मतलब क्या है क्या आपका जो रिजल्ट है वो 31 तारीक को डिकलेर किया जाएगा क्या मेडिकल पहले कंडेक्ट करवाए जाएगा क्या merit list पहले आएगी या फिर सारा process होने के बाद आपका final result जो आएगा उसकी date ती गई है 31 अक्टूबर इन सभी चीजों के उपर आज हम डिसकस करने वाले हैं इस single video के अंदर तो आप video का इंट तक जरूर देखेगा नए हैं तो subscribe कर लीजे बेल आइकन को प्रेस कर लीजे तो चलिए बिना किसी देरी के start करते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं आपर हम तीन चीजों के उपर डिसकस करेंगे सबसे पहला तो notification के उपर हम बात करेंगे उसके बाद जो previous pattern चला रहा है उसके उपर हम बात करेंगे साथ में हम finally बात करेंगे कि final result क्या है तो सबसे पहले जो पीछे से चला आ रहा है हम उस pattern के उपर बात करते हैं कि आपकी हमेशा से हमेशा से अभी से नहीं पीछे से भी आपने देखा होगा हमेशा से आपकी एक ही after physical आपकी जो list है वो एक ही लगती है आपकी final selection list की final result के list के ठीक है ना after medical आपकी कोई भी merit list या कोई भी result list आज तक नहीं लगी है पहली बात आप सबको clear है इस बात में मुझे नहीं लगता कोई doubt आप सभी लोगों को होगा ठीक है ना आपका exam करवाया जाता है जो notification उसमें clearly एक चीज लिखी हुई है कि जितने बच्चे आपके qualify करेंगे according to आपकी vacancy उतने ही बच्चों को बुलाया जाएगा किस के लिए medical के लिए ठीक है ना कुछ 10% जो बच्चे है I mean 500 बच्चे उन्हें reserve रखा जाएगा reserve means उनकी waiting list होगी कि अगर कोई physical में in case out हो जाता है तो उसमें से बच्चे को लेकर उस vacancy को fill कर दिया जाएगा मतलब पूरी vacancy कर दी जाएगे आपके तो यहाँ पर इन दो चीजों से एक बात तो बिल्कुल clear हो गई है कि आपकी दो list कभी नहीं लगती है तो अगर आपके लिस्ट आज तक नहीं आई है कि आपके अलग से merit बनी हो medical के बाद की physical के बाद की अलग written exam के बाद की अलग तो मतलब 4-4 आपके 3-3 आपके आई हो ऐसा नहीं है final result का मतलब ही यही है कि आपका यही final result है medical वाला कोई final result नहीं होता है medical में तो अगर आप selection हो गया तो आप select है medical is the last stage उसके अंदर आपका क्या result निकालेंगे जब आप select होके गए हो सब कुछ clear करके गए हो उसके बाद ही तो आपका medical करवाएगे आप medical pass हो उसी दिन आपको पता लग जाएगा medical pass हो या medical fail हो आप से पढ़वाया जा रहा है आखों के आगे कि भई आच्छे बाई 12 की आखें नहीं है आप से पढ़ा ही नहीं जा रहा डोक्टर वहीं आपको निल लिख देगा उसके उपर ही आपके सामने आपको खुद पता लग जाएगा उसमें result क्या निकालना आपको रही बात की पहले merit list आएगी बाद में final result आएगा कुछ बुद्धी जीव ये बात कह रहे है तो मैं उन्हें बता दूँ merit list निकालके यहाँ पर cut off निकाली जाएगी उस cut off के according आपको फिर आपका एक list निकाली जाएगी जितनी वेकेंसी 5000 प्लस वेकेंसी है तो 5000 प्लस ही आपके बच्चे बुलाई जाएगे उसके अंदर क्या निकलेगा final result means physical का final result ही आपका final result माना जाता है तो यहाँ पर आपकी जो final result है वो यही result है physical वाला आपका ठीक है न यह कर सकते हैं कि आपका भाई एक बार cut-off का यह बता देगी भाई आपकी cut-off जो है इतना सजाएगा कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर और उसके बाद medical को perform करवा दिया जाए ऐसा नहीं होगा ठीक है न क्योंकि medical उन्हीं बच्चों का होगा जो आपके बिल्कुल उस लिस्ट के अंदर आ जाएगा ठीक है न तो अगर final result आएगा तो आपका merit आएगी तो उसके साथ list भी आएगी कि इन इन बच्चों ने selection हो गया और इन इन बच्चों का medical करवाए जाएगा और आपका medical perform किया जाएगा तो आपका जो result हो 31 October को ही आपका declare किया जाएगा final result का मतलब यह नहीं है कि आपका सब कुछ करके उसके बाद में आपके एक list लगेगी क्या list लगाएगा आप सारे select होई medically fit होई आप अपने आप में दो बच्चे भार होगा है उसके जगह दो अंदर ले लिए उसकी list थोड़ी ना लगेगी ठीक है ना सो यह वही result है जो आपका physical वाला result आएगा और उसी result के लिए ही उन्होंने date दी है 31 October आपकी ठीक है ना यह सारी बात ही हम कह रहे है edge पर notification और edge पर आपके previous जो pattern चला रहा है अब बात करते हैं यहां पर कुछ मुठी भर क्या चुनिंदा चुटकी भर लोग है जो बहुत ज्यादा मतलव अपने आप में यूँ बोल रहे हैं कि कि सर आप गलत information दे रहे हो कुछ बोल रहे हैं कि आपके तो दुकान बंद हो जाएगी एक बच्चा तो मुझे instagram पर कह रहा है सर आपके subscriber है ना 10-15 subscriber है ना कम करवा देंगे आपके ठीक है ना तो मैं सिर्फ उन लोगों को एक ही बात कहना चाहूँगा कि हवाओं के टकराने से पहाडों में छेद नहीं हुआ करते हवाओं के टकराने से पहाडों में छेद नहीं हुआ करते और चुटकी बर लोगों के बोलने से इरादे चेंज नहीं हुआ करते कि हर जंग लड़ी नहीं जाती जीतने के लिए कुछ जंग इसलिए भी लड़ी जाती है ताकि लोगों में जोस बना रहे हैं कि हाँ हमारी लड़ाई कोई लड़ रहा है तो आप में से जो लोग कह रहे हैं कि भाई हमें यह है वो है तो देखे न डिसलाइक का हमें कोई फर्क पड़ता है क्योंकि YouTube इस पे ऐसा कुछ भी नहीं कि आप डिसलाइक करोगे तो YouTube में गाओं बिराधिरी से हमारा हुका पानी बंद कर देगा आप कर सकते हैं क्वैए कंना कमेंट की बात है तो कमेंट साथ आपके अपने ही हुण जो चाए वह कर सकते एक बच्चा जो ने बोलए कि सब्सक्राइबर कब करते तो खाई आप 5 मैरे चोशट acesso सब्सक्राइबर है मैं ने चलेंज के साथ कह रहा हूं आप मेरे 400 सब्सक्राइबर इसी वीडियो के बाद आउट करवा दो 400 सब्सक्राइबर मेरे आउट करवा दो 6000 रहने दो मेरे चुनिंदा चुटकी भर लोगों से दुनिया नहीं चलती है 400 जाएंगे 4000 नहीं आएंगे पहले दिन जब हमने चैनल स्टार्ट किया था एक भी सब्सक्राइबर नहीं था एक साल से पहले 10 महिने में हमारे सब्सक्राइबर 5000 क्रोस कर गए थे साल का एक साल के अंदर हमने 6000 क्रोस कर लिए तो आप जाओगे दो नहीं आएंगे दो नहीं आएंगे पुराने गीता भी यहीं कहती है दुनिया आने जाना का खेल है आप जाओ नहीं आएंगे तो यह आप मत समझ ना कि भाई आपके पीछे हमारा सब कुछ चल रहा है यह तो give and take वाला relation है ठीक है ना अगर आप कहते हो YouTube हम पर depend है तो आप भी हम पर depend है एक मिनट में अगर आपको कोई information नहीं मिलती ना तो कबज की बिमारी हो जाती है अपके ऐसा पेट खराब हो जाता है कि सुर को को आएगा सुर बदी यह कब आएगा तो यह मत समझ यह कि आपके पीछे हम बैठे हैं हमारे पीछे आप भी बैठे हैं अगर आपको एक सवाल नहीं आता कोई notification समझ नहीं आती है आप जट से बाग की YouTube आते हैं तो आपके पास जरिया हम हैं तो यह मत समझ जी कि हम आपके आगे हाथ फैला के खड़े हैं आप भी हमारे सामने खड़ेगे हमें कुछ परोसो हमें कुछ information दीजिए अगर हम नहीं तो आप भी नहीं है तो यह वहम तो आप अपने मन से निकाल दीजिए और जो भा आप गाट का पानी पीके यहां तक पोचे हैं धक्के खाके पोचे हैं 500-700 से कोई फर्क नहीं पड़ता आज 500-1000 नहीं आएंगे बढ़ हां जो लोग चाहने वाले हैं जो लोग प्यार करने वाले हैं वो बने रहीं वो काफी है ठीक है बाकि आप सभी के लिए information ऐसे आती र बोला हो आपके पास नहीं आएंगे बट जब तक आपके पास कोई डाउट किलियर नहीं होगा मेरी सारी वीडियो आपको दिन में 6-6 भी मिल जाएंगी कोई टेंस नहीं जो कह रहे हैं न 6 वीडियो आ रहे हैं आप मत करें आपन सब्सक्राइब कीजिए 400 बदिंदों का मै यह कोई परवा नहीं है आप एक बार अगर चैनल पर आए हैं तो हमें कुछ ना कुछ दे कर ही जाएंगे और आप समझ चुके होगे कि यह देने का मतलब यहां पर क्या है चाहिए आप लाइक करके जाएं डिसलाइक वीडियो प्ले कर दी तो आप कुछ ना कुछ दे कर ही ठीक है तो थैंक्यू सो मच सारे हेटर्स को भी मेरा मैंने जो कह रहे थे कि जवाब जवाब तो हेटर्स को जवाब भी मिल गया होगा साथ में स्पोर्टर्स हैं उनको भी बहुत-बहुत सुक्रिया स्पोर्ट करने के लिए और रही बात मेरी तो अगेन वोही हवाओं के टकराने से पहाडों में छेद नहीं हुआ करते हैं थैंक्यू सो मच